Hello students, welcome to mathematics classes. आज हम लोग क्लास ट्वेल्थ NCERT बुक की जो डिटर्मिनेंट चैप्टर है उसके एक्सरसाइज 4.1 का हम लोग इस क्लास में पूरा का पूरा कवर करेंगे। फिलहाल अभी सभी विद्यार्थी जो है लॉकडाउन में अपने घर पर हैं और पढ़ाई कर रहे हैं। आई होप आप इस वीडियो से बहुत ही फ़ायदा उठा रहे होंगे। यहाँ पर जो है डिटर्मिनेंट चैप्टर का पहला क्लास आज हम लोग एक्सरसाइज बुक से ले रहे हैं और कॉन्सेप्ट्स के सारे वीडियोज को मैंने पहले ही बता रखा है और हमारे चैनल पर डिटर्मिनेंट का जो प्लेलिस्ट है बन चुका है, आप उसे देखें और फ़ायदा उठाएं। बहुत ही शानदार तरीके से समझाया गया है। फर्स्ट क्वेश्चन जो है यहाँ पर इसको हम लोग को एक्सपेंड करना है, तो हम लोग जानते हैं इसको कैसे एक्सपेंड करते हैं, नहीं जानते हैं तो आइए मैं बता देता हूँ। सबसे पहले इसको हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस इसको करेंगे, यानी टू से माइनस वन में करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस टू, और माइनस करेंगे क्योंकि हम लोगों को मालूम है कि किसी भी डिटर्मिनेंट में जब उसके वैल्यू को निकालना हो तो हम इस प्रकार निकालते हैं टू ऑर्डर के डिटर्मिनेंट को। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन यानी प्रिंसिपल डायगोनल माइनस हो जाता है ये डायगोनल, सेकेंडरी डायगोनल। तो यहाँ पर इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस ऑफ ट्वेंटी। अब इसको करेंगे तो माइनस टू माइनस माइनस हो जाता है plus twenty, this is equals to हो जाएगा एटीन। ये जो है हम लोग का फर्स्ट का आंसर आ चुका है। अब आइए क्वेश्चन नंबर सेकंड की बात करते हैं हम लोग। सेकंड नंबर क्वेश्चन है फर्स्ट जो यहाँ पे बता रहा है कॉस थीटा साइन थीटा, ये डिटर्मिनेंट है जिसके एलिमेंट्स दिए गए हैं, साइन थीटा और कॉस थीटा, और इसके डिटर्मिनेंट वैल्यू को हम लोग को निकालना है। फिर प्रिंसिपल डायगोनल को मल्टीप्लाई करेंगे तो cos theta into cos theta क्या हो जाएगा, सब कोई जानता है कॉस स्क्वायर थीटा हो जाएगा, माइनस लगा देंगे पहले, और इसको सेकेंडरी डायगोनल को मल्टीप्लाई करेंगे साइन थीटा इंटू में माइनस साइन थीटा हो जाता है माइनस साइन स्क्वायर थीटा, क्या हो जाता है माइनस साइन स्क्वायर थीटा। अब ये हो जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा, ये माइनस माइनस हो जाता है प्लस साइन स्क्वायर थीटा, जो कि हम लोग क्लास टेंथ के ये फॉर्मूलाज है cos square theta plus sine square theta this is equals to one होता है। ये हम लोगों का सेकंड का फर्स्ट पार्ट हो गया और इसका आंसर भी आ गया। अब सेकंड नंबर देख लेते हैं। सेकंड नंबर है x square minus x plus one, x minus one, x plus one, x plus one, और इसके वैल्यू को हम लोगों को फाइंड आउट करना है। सबसे पहले हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं, ये जो है x square minus x plus one है, इसको देखिए आप लोग ध्यान से, प्रिंसिपल डायगोनल मल्टीप्लाई करेंगे x square minus x plus one into में x plus one minus x minus one into में एक्स प्लस वन, यानी ये प्रिंसिपल डायगोनल को मल्टीप्लाई किए और घटा दिए सेकेंडरी डायगोनल को मल्टीप्लाई करके। अब मल्टीप्लाई करते हैं, सबसे पहले एक्स से सभी में करते हैं तो x cube minus x square plus में एक्स हो जाएगा, वन से सब में करेंगे तो हो जाएगा plus x square minus x plus one. अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाता है, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाता है एक्स स्क्वायर माइनस वन। ये फॉर्मूला पर हम लोग कर देंगे a minus b into a plus b, तो ये हो जाता। अब इसको आगे सॉल्व करते हैं, x cube minus x square plus x plus x square minus x plus one minus x square और ये माइनस माइनस प्लस वन। यहाँ पर माइनस एक्स स्क्वायर है प्लस एक्स स्क्वायर है तो ये, ये कैंसिल हो जाएगा, ये प्लस एक्स है माइनस एक्स है, ये, ये कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पर जो है अब क्या बच रहा है, तो ये बच रहा है एक्स क्यूब और वन और वन और माइनस एक्स स्क्वायर और प्लस में टू जो का हम लोगों का रिक्वायर्ड आंसर हो जाएगा। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चंस थर्ड की ओर हम लोग बढ़ते हैं। थर्ड नंबर क्वेश्चंस क्या है, थर्ड नंबर क्वेश्चंस हम लोग के सामने है, कोई ए दिया गया है जो कि ऐसे मैट्रिक्स के रूप में दिया गया है, ठीक है, ऐसे कुछ ऐसे दिया गया है और दिखाना है कि टू ए का डिटर्मिनेंट का जो वैल्यू है four into determinant of A के इक्वल है, तो ये हम लोग को प्रूफ करना है, सत्यापित करना है। तो आइए इसको हम लोग कर लेते हैं। सबसे पहले टू इंटू ए निकाल लेते हैं। तो टू ए निकालेंगे तो मैट्रिक्स में सभी एलिमेंट से टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा टू, क्या हो जाएगा टू, और ये हो जाएगा टू से इसमें होगा तो फोर, ये एट, ये टू, ये हम लोग को मैट्रिक्स निकल गया, ठीक है। अब हम लोग इस एल एच एस के द्वारा निकालते हैं L H S. L H S क्या है, डिटर्मिनेंट ऑफ टू ए, यानी कि इसका डिटर्मिनेंट वैल्यू हम लोग को निकाल देना है। तो टू फोर एट टू, तो ये हो जाएगा फोर माइनस थर्टी टू, क्या आ गया ये, जब इसको घटाएंगे तो माइनस का ट्वेंटी एट आ जाएगा। ये हो गया एल एच एस हम लोग फाउंड आउट कर लिए हैं। अब निकालते हैं आर एच एस। ये लेफ्ट हैंड साइड हो गया, ये राइट हैंड साइड हो गया, इतनी समझदारी आपको है। राइट हैंड साइड में है four into determinant value of A, तो फोर यहाँ पर डिटर्मिनेंट ए का रख देंगे वन टू फोर टू। अब इसको फोर बाहर रखेंगे और इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा टू मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा प्रिंसिपल डायगोनल माइनस में सेकेंडरी डायगोनल का मल्टीप्लिकेशन, तो ये हो जाएगा एट। जब इसको करेंगे तो ये हो जाएगा कितना, एट में से टू जाएगा तो हमारे पास बच जाता है सिक्स। और सॉरी यहाँ बाई मिस्टेक यहाँ से हम लोग टू मिस्टेक किए किए हैं, टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये क्या हो जाता है, ये फोर हो जाता है। आप लोग इसको ज़रूर से ज़रूर देख लें। यहाँ पे फोर हो जाएगा तब टू ए का वैल्यू जो होगा क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा आपको एट। जब इसको सब्सट्रैक्ट करेंगे तो कितना आ जाता, यानी आठ माइनस बत्तीस करेंगे तो ये माइनस का ट्वेंटी फोर आ जाता है। सॉरी यहाँ पर छोटा सा एरर हो चुका है, यहाँ पर माइनस ट्वेंटी फोर आ जाता। अब इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो ये भी क्या आ जाता, माइनस ट्वेंटी फोर आ जाता। आप इसको देख सकते हैं, L H S minus twenty four आ गया, R H S minus twenty four आ गया। That means हम लोग लिख सकते हैं L H S this is equals to R H S, ये प्रूव्ड हो गया। ये हम लोगों का क्या हो गया, प्रूव्ड हो गया। इसको आप लोग देख सकते हैं, बहुत ही आसान क्वेश्चंस था। आइए अब क्वेश्चन नंबर फोर की ओर हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर क्या कहता है, क्या बताना चाहता है। तो कोई मैट्रिक्स ए दिया गया है। क्वेश्चन नंबर फोर को आप लोग देखेंगे तो यहाँ पर जो है कोई मैट्रिक्स ए दिया गया है। ए मैट्रिक्स है कुछ ऐसे जिसके एलिमेंट्स क्या हैं, आप बोले जहाँ बैठे हुए हैं, कॉपी कलम लेकर बैठे और मुझसे पहले आप बनाने का प्रयास करें ताकि रिवीजन हो जाए। जो बच्चे पढ़ चुके हैं वे रिवीजन कर सकें और जो नहीं पढ़े हैं वे पढ़ते जाएं। अब इसको हम लोगों को प्रूव्ड करना है, इतना बराबर होना चाहिए, ये हम लोग को प्रूव्ड करना है। तो सबसे पहले हम लोग इसको एल एच एस मान लेते हैं, इसको आर एच एस मान लेते हैं। एल एच एस और आर एच एस मानने के बाद हम लोग क्या करेंगे उसको देखिए। यहाँ पर जो है सबसे पहले हम लोग थ्री ए फाइंड आउट कर लेते हैं। थ्री ए क्या हो जाएगा, थ्री से सभी में मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा, ये हो जाएगा three zero three zero three six zero zero twelve. ये हम लोगों के पास आ जाता थ्री ए। अब एल एच एस निकालते हैं हम लोग। एल एच एस क्या कहता है, determinant value of three A. तो यहाँ से जो निकलेगा determinant value of three A, three zero three zero three six zero zero twelve. अब यहाँ पर आप लोग को देखना है कि कैसे इस डिटर्मिनेंट को हम लोग सॉल्व करते हैं। बहुत अच्छे तरीके से आप लोग देखिएगा और आसानी से आपको समझ में भी आ जाएगा। हम लोग रो वन यानी आर वन के अलोंग हम लोग इसको एक्सपेंड करते हैं। ये थ्री लेंगे तो इसके रो और कॉलम को छोड़ देंगे, थ्री और मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा, ये रो और ये कॉलम छूट गया तो ये जो बचा वो हो जाएगा थ्री सिक्स जीरो ट्वेल्व।
माइनस में ये हो जाएगा जीरो, और जीरो को ये कॉलम और ये रो छूटेगा तो बचेगा क्या, ये बच जाएगा। बहुत ही ध्यान से देखिएगा ये आप लोग, बहुत ही ध्यान से। फिर प्लस अल्टरनेट साइन चलाना है, पहले प्लस माइनस फिर प्लस फिर जो आएगा माइनस। अब जो है ये थ्री हो गया, जीरो हो गया, फिर थ्री से ये कॉलम और ये रो छोड़ देंगे तो ये हम लोग को बच जाएगा। क्या बचेगा, ये बचेगा। तो ये हो जाएगा three zero zero three zero. ये हम लोगों के पास निकल कर आ चुका है। इसको आप लोग ध्यान से देखिएगा, फिर से मैं इसको समझाने का प्रयास कर रहा हूँ। रोवन के अलोंग हम लोग एक्सपेंड कर रहे हैं इसको, आप यहाँ पर लिख सकते हैं expanding, expanding along R one, और अच्छा दिखेगा आप इसको लिख देंगे तो। यहाँ पर हम लोग लिख चुके हैं एक्सपेंडिंग अलोंग आर वन, इसको एक्सपेंड कर दिए ऐसे। अब इसको फिर लिखेंगे थ्री, अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा थर्टी सिक्स माइनस में जीरो माइनस ये जीरो है तो पूरा जीरो हो जाएगा, प्लस थ्री ये हो जाएगा जीरो और माइनस का जीरो। टोटली फाउंड आउट करेंगे तो ये थ्री इंटू थर्टी सिक्स हो जाएगा, तो इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं, ये हो जाएगा छः त्रिया अठारह का आठ, हाथ में एक, तीन तीन नौ एक दस, और ये जीरो माइनस जीरो जीरो हो जाएगा तो ये हो जाएगा कितना, जीरो। तो हम लोग का रिक्वायर्ड आंसर क्या हो जाएगा, जो फोर नंबर का जो आंसर हो जाएगा वन जीरो एट हो जाएगा। क्या हो जाएगा, वन जीरो एट हो जाएगा। ये हम लोग को एल एच एस निकल चुका है। अब आर एच एस हम लोग को निकालना है, तो यहाँ से हम लोग आर एच एस निकाल लेते हैं, R H S found out कर लेते हैं। आर एच एस निकालने के लिए ट्वेंटी सेवन इंटू ए करना है, तो आइए इसको कर सकते हैं हम लोग, डिटर्मिनेंट वैल्यू ऑफ ए करना है, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी सेवन और डिटर्मिनेंट वैल्यू क्या है तो one zero one zero one two zero zero four. अब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे, ये हो जाएगा ट्वेंटी सेवन, ठीक। अब इसको भी हम लोग एक्सपेंड करेंगे तो ये हो जाएगा वन और रो कॉलम को छोड़ देंगे तो बचेगा ये one two zero four minus का ये जीरो, और जो लिखेंगे वो सब जीरो हो जाएगा, इसलिए हम लोग डायरेक्ट यहाँ पर जीरो लिख सकते हैं। फिर प्लस में वन लिखेंगे और इसके कॉलम और रो को छोड़ेंगे तो जो बचेगा उसको हम लोग यहाँ पर डिटर्मिनेंट के रूप में लिख देंगे और इसको सॉल्व करेंगे। ये हो जाएगा ट्वेंटी सेवन, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर माइनस का जीरो माइनस जीरो प्लस ये जीरो और ये भी जीरो, तो ये भी जीरो हो जाएगा। अब यहाँ से जो बचेगा ट्वेंटी सेवन, Twenty seven into four हो जाएगा। अब इसको मल्टीप्लाई कर देंगे, सात चौके अट्ठाईस, चार दूना आठ और दो दस। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, गौर कीजिएगा दोस्तों, हम लोगों को प्रूव करना था इतना बराबर इतना, तो आप लोग देख सकते हैं एल एच एस का वैल्यू 108 आया और आर एच एस का वैल्यू भी 108 आया, इसलिए हम लोग यहाँ पर लिखेंगे therefore, therefore L H S is equals to R H S proved. ये हम लोगों को फोर नंबर क्वेश्चंस का सॉल्यूशन हो चुका है। अब आइए फिफ्थ सॉल्यूशन को देखते हैं। फिफ्थ में चार भाग है, उसको हम लोग देखेंगे और इसमें थ्री ऑर्डर के डिटर्मिनेंट दिए गए हैं जिसको एक्सपेंड करने को है। तो सबसे पहले हम लोग फर्स्ट क्वेश्चंस को लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, यहाँ पर जो है कुछ डिटर्मिनेंट दिए गए हैं, मैं उसको लिख देता हूँ और इसको मैं बहुत ही आसान तरीके से अब लिखना प्रारंभ करूँगा। थ्री माइनस फाइव जीरो, इसको हम लोग को एक्सपेंड करना है। अगर आप आईआईटी की तैयारी कर रहे हैं, जेईई मेंस की तैयारी कर रहे हैं, तो इसको थोड़ा सा दिमाग में ही कुछ स्टेप्स करने होंगे और मैं बताता हूँ वो कैसे करने होंगे। ये हो जाएगा रो वन के अलॉन्ग, या आप इसके अलॉन्ग कर सकते हैं, क्योंकि इसमें जीरो है तो इसके अलॉन्ग हम लोग करेंगे तो कैलकुलेशन आसानी से हो सकेगा, इसलिए हम लोग यहाँ कॉलम वन के अलॉन्ग भी कर सकते हैं। आप चाहे तो रो वन के अलॉन्ग कर सकते हैं, रो टू के अलॉन्ग, किसी के अलॉन्ग आप कर सकते हैं, आपकी मर्जी पर है। लेकिन हमें चूँकि कम समय में ज़्यादा क्वेश्चंस करने होते हैं तो हम लोग उस रो या कॉलम के अलोंग एक्सपेंड करेंगे जिस कॉलम या रो में अधिक जीरो हो। जैसे मैं यहाँ पर तो कॉलम वन से ही एक्सपेंड करना चाहूँगा क्योंकि यहाँ पर जीरो है, कैलकुलेशन आसान होगी। तो यहाँ पर मैं लिख भी सकता हूँ एक्सपेंडिंग अलोंग कॉलम वन। अब देखिए कैसे मैं यहाँ पर करता हूँ, कॉलम वन के अलोंग उसको बहुत ही आसानी तरीके से हो जाएगा। ये सबसे पहले थ्री हो जाएगा और ये हो जाता है थ्री के रो और कॉलम को छोड़ देंगे तो ये जो डिटर्मिनेंट बचेगा उसको लिख देंगे जीरो माइनस का वन माइनस का फाइव और जीरो। फिर इसको लिखेंगे माइनस का जीरो और जीरो से मल्टीप्लाई करना है, समथिंग यहाँ पर लिखेंगे, इसके रो और कॉलम को छोड़ के ये सारा का सारा क्या हो जाएगा जीरो। फिर यहाँ पर प्लस था, माइनस हो गया, प्लस हो गया। अब क्या लिखेंगे, फिर थ्री लिखेंगे, क्योंकि हम लोग कॉलम वन के अलोंग कर रहे हैं तो इसके रो और कॉलम को छोड़ेंगे, ये जो बचा ये हम लोग लिखेंगे minus one minus two zero minus one. अब आइए इसको सॉल्व करते हैं। ये हो जाएगा थ्री और मल्टीप्लाई करेंगे, ये हो जाएगा जीरो माइनस, ये क्या हो जाएंगे, ये हो जाएंगे फाइव।
फिर हो जाएंगे माइनस का, इसमें समथिंग समथिंग होगा, ये पूरा तो जीरो हो जाएगा चूँकि जीरो से मल्टीप्लिकेशन है, और फिर थ्री और इसको मल्टीप्लाई करेंगे वन माइनस जीरो हो जाएंगे, तो ये हो जाएंगे माइनस का पंद्रह माइनस जीरो, ये हो जाएगा प्लस का तीन। तो टोटली हम लोगों का माइनस ट्वेल्व जो है, फाइव का फर्स्ट का जो आंसर हो जाएगा हम लोगों का आ जाता है माइनस ट्वेल्व। अगर आप I I T JEE mains की तैयारी कर रहे हैं तो ये स्टेप आपको छोड़ने होंगे, ध्यान दीजिएगा, ये स्टेप आपको छोड़ने होंगे। अब मैं भी इस स्टेप को छोड़ने वाला हूँ, क्योंकि जब लंबे लंबे क्वेश्चंस आते हैं तो वहाँ पे इस स्टेप को छोड़कर डायरेक्ट इसको लिखने पड़ते हैं। अब उसको अगले क्वेश्चंस में मैं प्रयोग कर बताऊंगा कि कैसे उसको हम लोग बनाएंगे, कैसे बताएंगे, उसको हम लोग देखेंगे। तो आइए देखते हैं इसके सेकंड पार्ट को, और इसमें हम लोग इस स्टेप को छोड़ने का प्रयास करेंगे। सेकंड पार्ट क्या है, तो इसमें कुछ एलिमेंट्स है three minus four five one one minus two और फिर है टू थ्री वन। इसको हम लोग expanding, expanding along column one के अलोंग मैं अभी कर रहा हूं, आप जिस रो या जिस कॉलम से करना चाहे कर सकते हैं। तो ये इक्वल हो जाएगा थ्री, और यहाँ पर मैं इस स्टेप का डायरेक्ट प्रयोग करता हूँ। थ्री के रो और कॉलम को छोड़ेंगे और इसको हम लोग यहीं पे सॉल्व कर लेते हैं, इस डिटर्मिनेंट को यहीं पे सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा वन माइनस का माइनस टू इंटू थ्री क्या हो जाएगा माइनस सिक्स, और माइनस सिक्स यहाँ पहले से माइनस है तो ये हो जाता प्लस सिक्स, ऐसे करने को है। फिर माइनस अल्टरनेट साइन हम लोग को लेकर चलना है, यहाँ माइनस हो जाएगा और वन लिखेंगे हम लोग। फिर इस वन के कॉलम और रो को छोड़ेंगे, जो बचेगा उसको हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस फोर से वन में होगा तो माइनस फोर माइनस में ये हो जाएगा पंद्रह। फिर इस एलिमेंट्स को लिखेंगे प्लस के रूप में और कोष्ठक देंगे तो ये, ये रो और कॉलम को छोड़ेंगे तो ये हो जाएगा एट माइनस में फाइव। अब इसको देखें आप लोग, ये हो जाएगा छः एक सात थ्री इक्कीस, ये हो जाएगा उन्नीस, उन्नीस से माइनस वन में हो जाएगा तो प्लस उन्नीस हो जाएगा, क्योंकि ये माइनस उन्नीस है और माइनस वन से तो प्लस का उन्नीस, आठ में से पाँच या तीन से दो में होगा तो छः। अब इसको ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा उन्नीस छः पच्चीस, पच्चीस आ इक्कीस क्या हो जाएगा, पच्चीस और इक्कीस हो जाएगा छियालीस, जो कि हम लोग का आंसर हो जाएगा। ये I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। आप अगर ये स्टेप नहीं समझे हो तो वीडियो को एक से दो मिनट पीछे कर कर दो बार तीन बार इसको समझिए। ये बहुत वी वी आई है, आपको ये समझना पड़ेगा, क्योंकि लंबे क्वेश्चंस में हम लोग ऐसे ही करते हैं, ऐसे ही करेंगे तो हम लोग का कैलकुलेशन तेज़ी में होगा। अब आइए इसके थर्ड पार्ट को अब हम लोग देखेंगे और उसको समझने का बेहतर प्रयास करेंगे और समझते जाएंगे। वीडियो अच्छी लग रही है, I hope कि लग रही होगी, तो आप वीडियो को ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। जीरो है, वन है, टू है, माइनस वन है, जीरो है, माइनस का थ्री है, माइनस टू है, थ्री है, जीरो है। इसको एक्सपेंड करते हैं हम आर वन के लॉन्ग। आप कॉलम वन के लॉन्ग करके भी देख सकते हैं, expanding along R one, expanding along R one. तो यहाँ से लिखते हैं जीरो और इसके रो और कॉलम को छोड़कर इसको सॉल्व कर देते हैं। यहीं पे जीरो माइनस का माइनस नाइन होगा तो ये हो जाएगा प्लस नाइन, फिर माइनस का वन अल्टरनेट साइन लेकर चलना है, प्लस माइनस फिर प्लस फिर माइनस ऐसे करके चलना है। तो ये वन हो जाएगा। तो इसके रो और कॉलम को छोड़ देंगे, जो बचेगा उसको सॉल्व करते हैं। माइनस वन से जीरो में होगा तो जीरो माइनस में ये हो जाएगा सिक्स, और फिर ये टू लिख देंगे प्लस में टू, इसके रो और कॉलम को छोड़ेंगे और जो होगा उसको मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस थ्री माइनस ये जीरो से मल्टीप्लाई होगा जीरो हो जाएगा। इसको सॉल्व करेंगे। I hope कि आपको लग रहा होगा कि मैं बहुत तेज़ी से बता रहा हूँ, लेकिन आपको भी इतनी तेज़ी से करना होगा, इसलिए आप लोग भी जल्दी जल्दी करने का प्रयास करें ताकि आप भी ब्रिलियंट हो सके। यहाँ पर जो है करेंगे तो ये तो जीरो हो जाएगा, ये माइनस का सिक्स होगा, माइनस वन से मल्टीप्लाई होगा तो प्लस का सिक्स हो जाएगा, ये माइनस का थ्री है प्लस का टू है, इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस का सिक्स हो जाएगा, plus six minus six equal हो जाएगा जीरो। ये हम लोगों का आंसर हो जाता है। I hope कि आप लोगों को भी समझ में आ गया होगा। गर्मी के गर्म दिनों में आप लोग वाटर पीते रहें, पानी पीते रहें और पढ़ाई करते रहें। अब आइए क्वेश्चन नंबर फोर्थ को भी हम लोग यहीं पे सॉल्व कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्थ बहुत ही आसान क्वेश्चन है, इसको भी हम लोग देख सकते हैं। यहाँ पर जो है दिए गए हैं two minus one minus two zero two minus one three minus five zero. Video को पॉज कर इसे आप जरूर बना ले, उसके बाद ही वीडियो को देखें ताकि आपको अंडरस्टैंडिंग हो सके कि इस लेक्चर, इस क्लास को देखने से आपको कितने फायदे हो रहे हैं, आपको समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है। अगर समझ में आ रहा होगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और हमारे पुराने जितने भी अभी तक हम लोगों ने चैप्टर्स कंप्लीट किए हैं उनको हमारे चैनल पर जाकर विजिट कीजिए। यूट्यूब के सर्च बार में जाकर सर्च कीजिए Mathematics Classes Ritu Raj Singh और आप उस वीडियोज को देखिए। Matrices, determinant, vector algebra, integration, differentiation, बहुत सारे चैप्टर्स जो हैं करा दिए गए हैं, उसको आप लोग ज़रूर से ज़रूर देख सकते हैं। इसको हम लोग एक्सपेंड करेंगे। आप लोग कमेंट कीजिए कि आर वन से करेंगे या कॉलम वन से करेंगे, तो 99 परसेंट विद्यार्थी जो हैं मुझे सजेस्ट करेंगे कि सर आर वन से हम लोग करेंगे, कैलकुलेशन लंबा होगा, अगर कॉलम वन से करते हैं तो इससे कैलकुलेशन छोटा होगा, because क्योंकि इसमें जीरो है। तो आइए मैं भी कर लेता हूं एक्सपेंडिंग अलोंग कॉलम वन। तो इससे हम लोग एक्सपेंड करेंगे तो ये हो जाएगा टू, और इसके रो कॉलम को छोड़ेंगे और इसको यहीं पे सॉल्व कर लेना है। टू से जीरो में मल्टीप्लाई जीरो, माइनस फाइव से करेंगे माइनस वन में तो ये हो जाता माइनस में फाइव और माइनस जीरो, जीरो से कुछ में मल्टीप्लाई होगा जीरो हो जाएगा, इसको हम लोग यहीं पर रहने देते हैं। अब थ्री से करेंगे, थ्री के रो और कॉलम को छोड़ेंगे तो ये हो जाएगा one minus minus two into two हो जाएगा माइनस का फोर, तो ये हो जाएगा प्लस का फोर। अब इसको सॉल्व करेंगे ये हो जाएगा माइनस का टेन माइनस जीरो प्लस ये हो जाएगा फिफ्टीन। तो टोटली हम लोगों के पास निकल कर क्या आ जाता है फाइव, इसको सॉल्व करने के बाद आ जाता है, जो कि हम लोगों का रिक्वायर्ड आंसर हो गया। अब आइए क्वेश्चन नंबर फाइव के सारे सॉल्यूशंस को आपने देख रखा है, आप इसे स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये फाइव के one two three four part जो थे सारे का सारा कंप्लीट हो चुका है। अब आइए हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स, सेवन और एट। सबसे पहले देखेंगे question number six. Question number six क्या है, इसमें कोई मैट्रिक्स ए दिया गया है जिसके एलिमेंट्स ऐसे दिए गए हैं one one minus two, two one minus three और फाइव फोर माइनस का नाइन। इसको आप लोग देखें। अब डिटर्मिनेंट ऑफ ए निकालना है, यानी कि one one minus two, two one minus three, five four minus nine, इसी वैल्यूज को हम लोग को फाइंड आउट करना है। अब तो ये बच्चों का चुटकियों में निकलने वाला काम हो गया है। अब हम लोग चुटकियों में इसे निकालेंगे। इसको एक्सपेंड कर देते हैं, इसको यहाँ पे मैं लिख देता हूँ। लिखने से आपको अगर टू मार्क्स में आते हैं तो आप पूरे एक्सपेंड करके लिखेंगे। अगर फाइव मार्क्स में कुछ और इसमें आगे जो टॉपिक्स पढ़ेंगे, आगे NCERT ये बुक्स के कुछ सॉल्यूशंस को देखेंगे, उसमें डिटर्मिनेंट निकालने होते हैं तो हम लोगों को दो लाइन एक लाइन में ही निकालना पड़ता है। एक्सपेंडिंग अलोंग कर देंगे आर वन. आप कॉलम वन या कॉलम टू से भी कर सकते हैं, जो मर्जी से आप कर सकते हैं, आप स्वतंत्र हैं, वैल्यू एक ही आएगा। तो ये वन हो जाएगा, इसके रो कॉलम को छोड़ेंगे और ये डिटर्मिनेंट प्राप्त होता है, इसको मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस का नाइन माइनस का ट्वेल्व, तो ये प्लस हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस, ये माइनस का वन हो जाएगा, अल्टरनेट साउंड साइन लेकर चलना है, तो ये हो जाएगा, रो कॉलम को छोड़ेंगे तो ये हो जाएगा माइनस का एटीन माइनस ये पंद्रह होगा, माइनस का पंद्रह, तो माइनस माइनस तो पंद्रह होता है हमारे यहाँ, आपके यहाँ क्या होता है उसको आप लोग देख सकते हैं।
और इस कॉन्सेप्ट को देखेंगे, माइनस माइनस यहाँ प्लस हो जाएगा। बहुत से विद्यार्थी को ये स्पष्ट रूप से मालूम नहीं होते हैं। ये माइनस का टू लिख देंगे और इसके कॉलम और रो को छोड़ेंगे तो ये हो जाएगा चार दूना का आठ माइनस का पाँच, और ये हो जाएगा माइनस का नौ प्लस बारह, यानी बारह में से नौ घटेगा तो कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। और ये अट्ठारह में से पाँच घटेगा तो माइनस का तीन होगा और माइनस वन से मल्टीप्लाई होगा तो प्लस थ्री हो जाएगा। आठ में से पाँच गया तीन, माइनस छः हो जाएगा, तीन तीन छः और माइनस छः क्या होता है, जीरो हो जाता है। तो ये हम लोगों का छः नंबर का जो आंसर हो जाएगा जीरो हो जाएगा। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवन में x बराबर वाट यानी x के वैल्यू को निकालना है, x के मानों को निकालना है, तो कैसे निकालेंगे आइए उसको हम लोग देख लेते हैं। क्वेश्चन फर्स्ट को लेते हैं जिसके कुछ डिटर्मिनेंट्स की इक्वेशंस दिए गए हैं डिटर्मिनेंट्स के फॉर्म में। अब यहाँ पर two x four six x, अब जैसे हम लोग मैट्रिक्स में इक्वेटिंग कर देते थे कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को, ऐसे मैट्रिक्स में हम लोग टू बराबर टू एक्स कर, ये गलत है दोस्तों, ये गलत है, ऐसे डिटर्मिनेंट में हम लोग नहीं करते, ये गौर कीजिएगा, बहुत सारे विद्यार्थी ये गलत कर देते हैं। जैसे मैट्रिसेज में कॉरेस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को निकालते और वैल्यूज को फाइंड आउट करते हैं, वैसे डिटर्मिनेंट में नहीं निकलते हैं। यहाँ जो है वैल्यू निकालेंगे और इक्वेशन प्राप्त करेंगे, तो इसको सॉल्व करेंगे, टू माइनस के बीस बराबर ये हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर माइनस का चौबीस, ये हो जाएगा माइनस का एटीन बराबर टू एक्स स्क्वायर माइनस का चौबीस। इसको टू एक्स स्क्वायर माइनस चौबीस इधर आएगा तो प्लस चौबीस हो जाएगा, टू एक्स स्क्वायर इक्वेशन सीधा कर देते हैं, ये माइनस चौबीस इधर आया तो चौबीस प्लस का और माइनस का एटीन, इसको सॉल्व करेंगे, चौबीस में से अठारह जाएगा तो कितना बचता, ये सिक्स बच जाता। अब टू जाएगा इधर मल्टीप्लाई है तो उधर डिवाइड हो जाएगा, एक्स स्क्वायर बराबर हो जाएगा थ्री। अब यहाँ से आप लोगों को एक्स फाइंड आउट करना है तो क्या हो जाएगा, एक्स बराबर हो जाएगा प्लस माइनस रूट थ्री। ये हम लोगों का आंसर आ चुका है। आप लोग ध्यान रखेंगे, जैसे मैट्रिक्स में कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को इक्वेट करते थे, यहाँ पर वैसे नहीं करेंगे, डिटर्मिनेंट वैल्यू निकालेंगे और इस डिटर्मिनेंट वैल्यू को निकालेंगे, हमेशा इक्वेशन बन जाएगा और उसको हम लोग निकाल लेंगे। अब आइए इसके सेकंड पार्ट को भी हम लोग बगल में ही देख लेते हैं। यहाँ पर क्या है, टू थ्री फोर फाइव है ना, और है x two x three five, इसको हम लोग को फाइंड आउट करना है। इसको हो जाएगा, ये हो जाएगा टू फाइव जा टेन माइनस का बारह बराबर फाइव एक्स माइनस का सिक्स एक्स, ये माइनस का एक्स हो जाएगा और इसको माइनस का टू हो जाएगा, माइनस माइनस कट जाएगा, एक्स बराबर टू। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, इसको आप लोग देख सकते हैं। अब क्वेश्चन नंबर एट को अब हम लोग देखेंगे, इसमें भी x का मान निकालना है, तो x to और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है ये, इसको आप लोग ध्यान रखेंगे। ये हो जाएगा सिक्स एटीन टू सिक्स, इसको सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर माइनस का छत्तीस बराबर छत्तीस माइनस का छत्तीस, ये ये कैंसिल, तो एक्स स्क्वायर माइनस इधर जाएगा तो हो जाएगा प्लस। अब x का जो वैल्यू हो जाएगा, x का वैल्यू क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा प्लस माइनस का सिक्स, यानी x बराबर सिक्स और माइनस सिक्स, दोनों में से कोई वैल्यू हो सकता है। तो आज हम लोगों का ये डिटरमिनेंट चैप्टर का एक्सरसाइज 4.1 के सारे सॉल्यूशंस को हम लोग देख लिए हैं। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर से ज़रूर कीजिए और अच्छे अच्छे कमेंट कीजिए ताकि मैं मोटिवेट हो सकूं और, और अच्छे वीडियोज मेरा परफॉर्मेंस और अच्छा हो सके। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, यूट्यूब बार में सर्च कीजिए Mathematics Classes Ritu Raj Singh, उसको आप लोग देख सकते हैं। और ऐसे ही बने रहिए, इस लॉकडाउन में फ्री एजुकेशन प्राप्त करते रहिए। तब तक के लिए जय हिंद। अगले वीडियोज का इंतज़ार कीजिए। Thank you. नमस्कार दोस्तों।